दोस्तों, एक और ब्रोकरेज कंपैरिजन मैं आपके सामने आज लेकर आया हूँ। ये दो ब्रोकर जो है, ये दोनों भी डिस्काउंट ब्रोकर है और अभी अभी नए नए मार्केट में आए हैं, यानी कि 2020 के बाद इनका जो ब्रोकरेज कंपनी है जो लोगों के पास आना चालू हो गया, लोगों ने डाउनलोड किया और एक्टिव यूज़र्स भी काफ़ी अच्छे इनके हमें दिखाई देते हैं। ब्रोकरेज कितना है, एक हज़ार रुपये प्रॉफिट अगर आपको होगा तो ब्रोकरेज कितना लगेगा, एक लॉट के लिए आप अगर ट्रेड करते हो तो आपको निफ्टी में कितना ब्रोकरेज देना पड़ेगा, फ्यूचर्स में और ऑप्शंस में, ये सारी कंपैरिजन आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए और वीडियो कैसा लगा, आपको कोई डाउट्स है तो कमेंट्स में ज़रूर पूछिए। तो आज जिस ब्रोकर का हम कंपैरिजन करने वाले हैं वो shoonya और धन एप्लीकेशन, दोनों भी नए हैं मार्केट में, दोनों का भी लगभग एक साथ ही मार्केट में आए हैं। लेकिन यहाँ पे अगर हम डाउनलोड्स की बात करें या फिर टोटल डाउनलोड कितने किए हैं, प्ले स्टोर की हमने यहाँ पे डेटा कंसिडर किया है, तो shoonya एप्लीकेशन को अभी तक एक लाख से ज़्यादा लोगों ने डाउनलोड किया है, उसमें से इक्यासी हज़ार इनके एक्टिव यूज़र्स हैं। यानी कि ये बहुत नए नए हैं मार्केट में, 2021 के बाद या हाँ 21 के बाद ही आया है शायद, और धन थोड़ा सा पहले आया है उससे। और धन ने अपनी मार्केटिंग स्ट्रैटेजी काफ़ी अच्छी तरीके से इस्तेमाल की है। भले ही shoonya एप्लीकेशन के ऊपर आपको सारी चीज़ें फ्री में मिल रही है, लेकिन कुछ टेक्निकल ग्लिच आते हैं ऐसा लोगों का कहना है। मैंने अभी तक shoonya एप्लीकेशन पूरी तरीके से यूज़ नहीं किया है, एक दो बार यूज़ किया था मैंने, वो भी मेरे दोस्त का। लेकिन धन एप्लीकेशन मैंने पूरा इस्तेमाल किया है। हमारे चैनल के ऊपर धन के वीडियोज़ भी अवेलेबल है कुछ कुछ उनके, तो आप वो भी वीडियोज़ जाके देख सकते हैं। धन के अगर टोटल डाउनलोड देखेंगे तो 10 लाख से ऊपर इनके डाउनलोड्स हो चुके हैं और उसमें से 5 लाख एक्टिव यूज़र हैं, यानी कि 50% से ज़्यादा तक यहाँ के आ, हमारे पास एक्टिव यूज़र इनके अवेलेबल है। ये जो डेटा है ये दिसंबर 2023 तक का डेटा हमने लिया है और जो shoonya का डेटा हमें मिला है वो F Y twenty three twenty four का डेटा हमें मिला है। तो यहाँ पे थोड़ा आप ये समझ लेना कि डेटा कहाँ कितने महीने का है। अकाउंट ओपनिंग की चार्जेस, अकाउंट ओपनिंग चार्जेस की अगर बात करें तो दोनों एप्लीकेशन में कोई भी चार्ज आपको नहीं लगता है। एएमसी के लिए कोई चार्ज नहीं लगता है, यानी कि फ्री में अकाउंट आप ओपन कर सकते हैं। आप एएमसी के लिए आपको कुछ भी पैसा नहीं देना है। अगर दोनों एप्लीकेशन में अकाउंट ओपन नहीं किया है तो तुरंत ओपन करें, डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है दोनों एप्लीकेशन के अकाउंट ओपनिंग की। म्यूचुअल फंड की बात करें तो म्यूचुअल फंड भी ज़ीरो है और एपीआई सब्सक्रिप्शन भी फ्री में आपको आ जाएगा दोनों एप्लीकेशन का। तो यहाँ तक तो अभी जो हमने फर्स्ट इंप्रेशन देखा है, यहाँ तक shoonya और धन मुझे दोनों बराबरी पे नज़र आ रहे हैं। हालांकि धन थोड़ा मार्केटिंग स्ट्रेटजी अच्छी इस्तेमाल कर रहा है, इसके लिए इनके डाउनलोड्स और एक्टिव यूजर ज़्यादा है। लेकिन अगर हम परसेंटेज वाइज एक्टिव यूजर देखें तो एक लाख प्लस डाउनलोड है और इक्यासी हज़ार इनके टोटल यूजर है। तो ये कंपैरिजन थोड़ा सा, मतलब ये जो परसेंटेज है थोड़ा सा ज़्यादा निकल के आता है, यहाँ पे थोड़ा shoonya आपको ज़्यादा दिखाई देगा क्योंकि नंबर कम है और धन का नंबर ज़्यादा है, फिर भी 50% से ज़्यादा लोग एक्टिव यूजर यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ के ऊपर आते हैं, ब्रोकरेज के ऊपर आते हैं। ब्रोकरेज की अगर हम बात करें तो shoonya में shoonya ब्रोकरेज है। डिलीवरी ट्रेडिंग करो, इंट्राडे ट्रेडिंग करो, फ्यूचर्स ट्रेडिंग करो या ऑप्शंस ट्रेडिंग करो, कुछ भी ब्रोकरेज आपको देने की जरूरत नहीं है। ब्रोकरेज मतलब जो पैसा shoonya को जाता है वो आपको देने की जरूरत नहीं है। गवर्नमेंट के जो टैक्सेस है वो आपको पे करने ही पड़ेंगे, वो हर जगह पे पे करने होते हैं, वो गवर्नमेंट को जाते हैं, वो shoonya को नहीं जाते। लेकिन जो ब्रोकरेज होता है, जो हम ब्रोकर को पे करते हैं, वो आपको shoonya में कुछ नहीं देना है। जीरो ब्रोकरेज के साथ आप ट्रेड कर सकते हैं, चाहे फ्यूचर्स करो, चाहे ऑप्शंस करो, चाहे इंट्राडे करो, चाहे डिलीवरी करो। यही अगर हम धन की बात करें तो डिलीवरी ट्रेडिंग फ्री में दे देते हैं ये, मतलब आप लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक होल्ड करना चाहते हैं तो फ्री ऑफ कॉस्ट आपका यहाँ पे ब्रोकरेज हो जाएगा। टैक्स यहाँ भी भरना पड़ेगा, लेकिन ब्रोकर के जो चार्जेस होते हैं वो कुछ नहीं लगेंगे। इंट्राडे की अगर आप बात करें तो बीस रुपए या फिर zero point zero three per executed order whichever is lower. अब बीस रुपए के हिसाब से कैलकुलेशन होगा आपके टर्नओवर का और 0.03% के हिसाब से भी आपके टर्नओवर का कैलकुलेशन होगा। अब दोनों कैलकुलेशन में जो भी कम वहां पे आपको ब्रोकरेज दिखाई देगा वो आपको लागू किया जाएगा इंट्राडे ट्रेड में। सेम सिचुएशन है फ्यूचर्स में और ऑप्शंस में, flat twenty rupees per executed order आपको यहाँ पे देना होगा। यानी कि यहाँ पे आपको इंट्राडे फ्यूचर्स और ऑप्शंस में ब्रोकरेज देना है और डिलीवरी में कुछ पैसे नहीं पे करने हैं एज अ ब्रोकरेज। अब आते हैं अदर चार्जेस के ऊपर। यहाँ पे मैंने गवर्नमेंट के जो चार्जेस है वो कंसिडर नहीं किए हैं, उसका कोई स्लाइड नहीं दिया है, क्योंकि दोनों भी एप्लीकेशन में गवर्नमेंट के जो चार्जेस है वो सेम होते हैं, उसमें कोई भी चेंजेस नहीं है। N E C B S E के चार्जेस हो गए, स्टैम्प ड्यूटी के चार्जेस हो गए, सेबी के चार्जेस हो गए, हर जगह पे सेम है, इसीलिए वहां पे मैंने वो कंसिडर नहीं किए हैं। अब आते हैं अदर चार्जेस के ऊपर। अदर चार्जेस में सबसे पहला होता है ऑटो स्क्वायर ऑफ चार्जेस। आप सबको पता है कि इंट्राडे की टाइमिंग होती है नौ बज के पंद्रह मिनट से लेके तीन बज के तीस मिनट तक, लेकिन तीन बज के बीस मिनट के बाद क्या होता है, ऑटो स्क्वायर ऑफ आपकी पोजीशन होने लगती है। जो आपकी पोजीशन पेंडिंग में है, इंट्राडे की पोजीशन हो, फ्यूचर्स की पोजीशन हो या ऑप्शन की पोजीशन हो, सिर्फ इंट्राडे की पोजीशन, डिलीवरी की बात नहीं कर रहा हूं मैं। इंट्राडे में आपने इक्विटी स्टॉक लिया हो, फ्यूचर्स लिया हो या ऑप्शंस लिया हो, तो वो तीन बज के बीस मिनट के बाद क्या होता है, ऑटो स्क्वायर ऑफ होता है। मतलब आपका ब्रोकर आपके लिए डायरेक्टली ऑर्डर एग्जीक्यूट करता है, चाहे आपको प्रॉफिट हो रहा है चाहे आपको लॉस हो रहा है। अगर आपने खुद मैन्युअली एग्जीक्यूट नहीं की तो, तो उसे ऑटो स्क्वायर ऑफ किया जाता है और उसके ऊपर पेनल्टी लगाई जाती है। अब shoonya एप्लीकेशन में ऐसी कोई पेनल्टी नहीं है, ऑटो स्क्वायर ऑफ हो भी जाए तो भी पेनल्टी आपको नहीं देनी है। लेकिन धन एप्लीकेशन में आप यूज करते हो, धन एप्लीकेशन में आप ट्रेडिंग करते हो, इंट्राडे इक्विटी फ्यूचर और ऑप्शन, तो आपको पेनल्टी देनी पड़ेगी बीस रुपये पर ऑर्डर। यानी धन एप्लीकेशन में आपके मान लो दस ऑर्डर पेंडिंग है जो आपने खुद ने एग्जीक्यूट नहीं किए हैं, तो उसके ऊपर आपको दो सौ रुपये प्लस जीएसटी पेनल्टी देनी पड़ेगी ऑटो स्क्वायर ऑफ के चार्जेस के नाम पे। दूसरा, यहाँ पे अगर आप Shoonya एप्लीकेशन में कॉल करते हो और बोलते हो कि मेरा ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो, मेरी ये फलाना ऑर्डर एग्जीक्यूट कर दो, तो आपसे कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लिया जाता। लेकिन यही चीज़ आप धन एप्लीकेशन में करोगे तो पचास रुपये पर ऑर्डर के हिसाब से आपसे चार्ज लिया जाएगा। यानी कि आपके पाँच ऑर्डर एग्जीक्यूट करने के लिए दो सौ पचास रुपये प्लस जीएसटी एटीन परसेंट आपको एक्स्ट्रा पैसे पे करने पड़ेंगे ब्रोकरेज और टैक्सेस के अलावा। तो यहाँ पे मेरा एक ही सजेशन है कि ऑटो स्क्वायर ऑफ हो या कॉल एंड ट्रेड हो, खुद करो, कोई भी एग्जीक्यूशन की वेट मत करो, खुद मैन्युअली एग्जीक्यूट करो ऑर्डर और कॉल करके बताने की ज़रूरत नहीं कि मेरा ऑर्डर एग्जीक्यूट कर दो। दो मिनट लगता है एप्लीकेशन ओपन करके ऑर्डर एग्जीक्यूट करने में, तो उस दो मिनट के लिए आप पैसे मत गवाइए, ऐसा मेरा आपको सजेशन है। दूसरा यहाँ पे आता है डीपी चार्जेस। बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं डीपी चार्जेस क्या होते हैं। डीपी चार्जेस मतलब अगर आपने किसी स्टॉक की डिलीवरी ली है या लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक कोई होल्ड किया है तो वो स्टॉक रहता है सी डी एस एल नाम की डिपॉजिटरी में। अब इस डिपॉजिटरी से जब हम स्टॉक बेचने वाले होते हैं तो आपको इनकी जो फीस है वो पे करनी होती है, वो होती है डीपी चार्जेस। ये सिर्फ डिलीवरी स्टॉक बेचने के लिए ही आपको देने पड़ते हैं। और Shoonya एप्लीकेशन में ये है नौ रुपये प्लस एटीन परसेंट जी एस टी और डीपी चार्जेस धन में है साढ़े बारह रुपये पर इंस्ट्रक्शन। अब ये दोनों भी पर इंस्ट्रक्शन क्या लिखा है मैं बताता हूं, लेकिन साढ़े बारह रुपये प्लस एटीन परसेंट जी एस टी आपको देना होता है। पर इंस्ट्रक्शन का मतलब होता है आप मान लो टीसीएस के सौ स्टॉक बेच रहे हो, इन्फोसिस के पचास स्टॉक बेच रहे हो, तो इस पर्टिकुलर टीसीएस के सौ स्टॉक के लिए आपको डीपी चार्ज देना पड़ेगा Shoonya एप्लीकेशन में नौ रुपये और धन एप्लीकेशन में साढ़े बारह रुपये। अब आप एक क्वांटिटी बेचो या सौ क्वांटिटी बेचो, ये एक ही अमाउंट आपको देनी है, या तो साढ़े बारह रुपये। ऐसा नहीं कि एक क्वांटिटी के लिए साढ़े बारह है और सौ क्वांटिटी के लिए ये ज़्यादा हो गई, ऐसा नहीं है। ये स्क्रिप्ट के हिसाब से लगती है। अब टीसीएस एक स्क्रिप्ट हो गई, इन्फोसिस एक स्क्रिप्ट हो गई, इस स्क्रिप्ट के स्टॉक आप बेचते हो तो आपको डीपी चार्जेस देने होते हैं। ये क्वांटिटी से इसका कोई रिलेशन नहीं होता है। तो कंफ्यूज मत होना कि एक क्वांटिटी बेचूं तो भी साढ़े बारह लग रहा है और सौ बेचूंगा तो ज़्यादा लग जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। सौ बेचेंगे तो भी आपको साढ़े बारह रुपये ही धन एप्लीकेशन में देने पड़ेंगे। दूसरा यहाँ पे प्लीजिंग और अनप्लीजिंग के चार्जेस मैं बताता हूँ। प्लीज और अनप्लीज क्या होता है, आप क्या करते हो, मान लो आपके पास सौ स्टॉक है किसी पर्टिकुलर स्टॉक, मतलब सौ कंपनी के। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे रिलायंस के ही सौ स्टॉक है आपके पास, उसमें से आपको पचास स्टॉक गिरवी रखने हैं और उससे पैसे उठा के इंट्राडे ट्रेडिंग करनी है। ये लॉन्ग टर्म के लिए लिए है आपने, तो लॉन्ग टर्म के जो शेयर्स होते हैं वो आप उसमें से कुछ शेयर्स गिरवी रख सकते हैं आपके ब्रोकर के पास और उससे आप पैसे उठा सकते हैं। यानी पचास शेयर के बदले जो भी आपको इंटरेस्ट के साथ पैसा मिलेगा बोरो करने के लिए, उससे आप इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं। इसको बोलते हैं प्लीज करना, और उसको अनप्लीज करना मतलब पैसे वापस करना और अपने शेयर वापस ले लेना। तो अनप्लीज और प्लीज के पर रिक्वेस्ट के लिए आपको बीस रुपए देने पड़ते हैं, ये चार्ज होता है इनका। यानी कि मान लो पचास क्वांटिटी आपने प्लीज कर दी, उसके ऊपर आपको बीस रुपए पर रिक्वेस्ट के हिसाब से देने पड़ेंगे चार्जेस एक्स्ट्रा, और फिर से वो पचास अनप्लीज कर दिए तो बीस रुपए आपको देने पड़ेंगे। ये आपको शून्य में करना पड़ेगा। और यही प्लीजिंग और अनप्लीजिंग के जो चार्जेस है वो धन एप्लीकेशन में काफ़ी सस्ता है, साढ़े बारह रुपये पर रिक्वेस्ट आप ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। पेमेंट गेटवे चार्जेस दोनों जगह पे जीरो है, कोई भी चार्ज आपको नहीं लगता है। तो ये है अदर चार्जेस के बारे में जानकारी। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि अगर यहाँ पे आप प्रॉफिट कमाते हो, मतलब आप एक हज़ार रुपये का प्रॉफिट यहाँ पे कमाते हो दस क्वांटिटी के ऊपर, तो आपको एग्जैक्टली नेट प्रॉफिट कितना होगा और ब्रोकरेज कितना लगेगा। अब मैं यहाँ पे बता देता हूँ कि मैंने एक हज़ार रुपये की बाइंग पकड़ी है, मैंने पर्टिकुलर कोई स्टॉक यहाँ पे नहीं पकड़ा है। एक हज़ार रुपये की बाइंग प्राइस है और ग्यारह सौ रुपये की सेलिंग प्राइस मैंने पकड़ी है और दस क्वांटिटी के साथ इंट्राडे और डिलीवरी का कैलकुलेशन किया है। इंट्राडे के लिए कैलकुलेशन और डिलीवरी कैलकुलेशन जो नंबर्स यहाँ पे लिखे हैं, बाइंग बाइंग प्राइस जो है वो एक हज़ार है, सेलिंग प्राइस जो है वो ग्यारह सौ है और क्वांटिटी दस है। इस हिसाब से एक हज़ार रुपये का प्रॉफिट मैंने पकड़ा है। तो यहाँ पे मैंने जो टर्नओवर है वो डिलीवरी और इंट्राडे के लिए इक्कीस हज़ार रुपये का टर्नओवर पकड़ा है और इक्कीस हज़ार के टर्नओवर के ऊपर आपको कितने चार्जेस लगेंगे इसका कैलकुलेशन किया है। यहाँ पे टर्नओवर बढ़ने के बाद आपका कैलकुलेशन चेंज हो सकता है, लेकिन मैं जो कैलकुलेशन यहाँ पे आपको बता रहा हूँ ये कैलकुलेशन इक्कीस हज़ार के टर्नओवर के लिए बता रहा हूँ। दूसरा यहाँ पे फ्यूचर एंड ऑप्शंस की अगर बात करें तो 21,500 का बाइंग दिखाया है निफ्टी का और 21,520 का सेलिंग दिखाया है और 50 का लॉट होता है, एक लॉट 50 का होता है तो 20 रुपए का प्रॉफिट आपको होता है, तो 1000 रुपए का प्रॉफिट, 20 पॉइंट का प्रॉफिट होता है तो 1000 रुपए का प्रॉफिट आपको यहाँ पे पता चलता है। तो उस कैलकुलेशन के हिसाब से फ्यूचर्स और ऑप्शंस के नंबर मैंने लिए हैं। तो टर्नओवर डिफरेंट हो सकता है आपका और मेरा इस कैलकुलेशन का। तो अगर आप शून्य एप्लीकेशन में डिलीवरी के लिए कोई स्टॉक बाय करते हो और आपको एक हज़ार रुपए का प्रॉफिट होता है तो आपको इक्कीस रुपए सत्तासी पैसे ब्रोकरेज देना पड़ेगा। ये एक्चुअल में ब्रोकरेज नहीं होता, इसमें सिर्फ डीपी चार्ज जो है वो शून्य के लिए जाता है, वो भी सीडीएसएल को कुछ हिस्सा होता है और बाकी बाकी के जो है वो टैक्सेस होते हैं। तो शून्य में अगर आप डिलीवरी के लिए कोई स्टॉक बाय करते हो दस क्वांटिटी के लिए और एक हज़ार रुपये का प्रॉफिट आपको होता है तो नौ सौ अठहत्तर रुपये आपका नेट प्रॉफिट होगा।
वही अगर आप धन एप्लीकेशन में ट्रेड करते हो, डिलीवरी के लिए कोई स्टॉक लेते हो, तो ब्रोकरेज अड़तीस रुपये लगता है, क्योंकि इनका जो डीपी चार्ज है वो थोड़ा सा ज़्यादा है, तीन साढ़े तीन रुपये, उसके ऊपर एटीन परसेंट का जीएसटी भी लगता है। तो नेट प्रॉफिट आपको होगा नौ सौ इकसठ रुपये इक्यानवे पैसे। ये सारी जो कैलकुलेशन है वो पर्टिकुलर उनके कैलकुलेटर के ऊपर मैंने की है, तो आप क्रॉस चेक भी कर सकते हैं अगर आपको कोई शंका है तो। अब आते हैं इंट्राडे के चार्जेस के ऊपर। अगर आप शून्य एप्लीकेशन में इंट्राडे ट्रेड करते हो और आपको एक हज़ार रुपये का प्रॉफिट होता है दस क्वांटिटी के ऊपर, तो आपको चार्ज लगेगा सिर्फ तीन रुपये बासठ पैसा और आपका नेट प्रॉफिट होगा नौ सौ छियानवे रुपये अड़तीस पैसा। यही चीज़ आप धन एप्लीकेशन में करोगे तो आपका चार्ज होगा पाँच रुपये तीन पैसा और आपका नेट प्रॉफिट होगा नौ सौ अट्ठासी रुपये सड़सठ पैसा। अब आते हैं फ्यूचर्स के ब्रोकरेज के ऊपर। फ्यूचर में क्या होता है कि आप निफ्टी फ्यूचर या फिर किसी स्टॉक का फ्यूचर ट्रेड करते हो तो आपका टर्नओवर जो है वो काफ़ी बढ़ जाता है और उसके हिसाब से आपके जो टैक्सेस है वो ज़्यादा लग जाते हैं और एसटीटी वगैरह के टैक्सेस होते हैं, सेबी के चार्जेस होते हैं, एक्सचेंज ट्रांजैक्शन चार्जेस होते हैं, वो ज़्यादा लगते हैं। और जैसे ही टर्नओवर ज़्यादा होता है तो आपको ब्रोकरेज जो होता है वो मैक्सिमम साइड का देना होता है। लेकिन शून्य एप्लीकेशन में आप फ्यूचर्स ट्रेडिंग करो, ऑप्शन करो, डिलीवरी करो, इंट्राडे करो, कुछ भी ब्रोकरेज नहीं लगता, सिर्फ यहाँ पे टैक्स देना है। वो टैक्स कितना लगता है? एक सौ साठ रुपये इक्यावन पैसा आपको टैक्स लगेगा और आठ सौ उनचालीस रुपये उनचास पैसा आपका नेट प्रॉफिट होगा अगर आप शून्य एप्लीकेशन में फ्यूचर्स की ट्रेडिंग करते हो निफ्टी की, वो भी सिर्फ बीस पॉइंट के प्रॉफिट के लिए। और यही चीज़ अगर आप धन एप्लीकेशन में करते हो तो मैक्सिमम ब्रोकरेज लग के आपको दो सौ पंद्रह रुपये यहाँ पे टोटल ब्रोकरेज लगेगा, टैक्सेस वगैरह सब मिला के। फ्यूचर्स और ऑप्शंस में डीपी चार्जेस नहीं होते, इंट्राडे में डीपी चार्जेस नहीं होते, वरना कंफ्यूज मत होना कि डीपी चार्जेस कहाँ गए, नहीं लगते हैं, सिर्फ डिलीवरी में लगते हैं। तो नेट प्रॉफिट आपका धन में होगा नौ सात सौ चवालीस रुपये सत्ताईस पैसे का। तो यहाँ पे बहुत बड़ा डिफरेंस आपको दिखाई देता है धन एप्लीकेशन और शून्य एप्लीकेशन में, क्योंकि एक जगह पे बिल्कुल भी ब्रोकरेज नहीं है और एक जगह पे ब्रोकरेज मिला के भी थोड़ा यहाँ पे हमें चार्जेस बताए जा रहे हैं। ऑप्शंस की अगर हम बात करें तो चौदह रुपये अट्ठाईस पैसे ऑप्शंस में मैंने एग्जाम्पल क्या लिया है वो भी बता देता हूँ। एक सौ पचास रुपये की बाइंग दिखाई है, एक सौ सत्तर रुपये की सेलिंग दिखाई है, पचास की क्वांटिटी यानी कि निफ्टी का एग्जाम्पल है, बीस पॉइंट का प्रॉफिट इंटू पचास करोगे तो एक हज़ार रुपये वैसे ही आपका प्रॉफिट ग्रॉस बन जाता है। तो नेट प्रॉफिट आपको होगा नौ सौ पचासी रुपये, ये आपके चार्जेस होंगे। अगर सेम चीज़ आप धन एप्लीकेशन में करते हो तो बाईस रुपये अट्ठाईस पैसे के आपको चार्जेस लगेंगे और नौ सौ सैंतीस रुपये बहत्तर पैसे यहाँ पे आपको चार्जेस देने पड़ेंगे, नेट प्रॉफिट आपको होगा। तो ये है पूरा कैलकुलेशन धन और शून्य एप्लीकेशन का। आई होप पूरा कैलकुलेशन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। कंपैरिजन की अगर हम बात करें तो जीटीटी ऑर्डर दोनों जगह पे लगती है, ब्रैकेट अपना कवर ऑर्डर दोनों जगह पे आप लगा सकते हो, स्टॉक एसआईपी दोनों जगह पे कर सकते हैं, ब्रैकेट ऑर्डर दोनों जगह पे नहीं लग सकती है, गवर्नमेंट बॉन्ड्स बाय कर सकते हो, आईपीओस बाय कर सकते हो, गोल्ड का ट्रेडिंग कर सकते हो, मतलब जो बॉन्ड्स गोल्ड के होते हैं वो बाय कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप कर सकते हैं धन एप्लीकेशन और शून्य एप्लीकेशन में। और जो फीचर्स है काफ़ी सेम ही है, फीचर्स में कोई भी डिफरेंस नहीं है, इसके लिए मैंने वो भी ऐड नहीं किया, ताकि खामखा वीडियो बड़ा बन जाता है और आप बोर हो जाते हैं फिर। तो सीधे मुद्दे की बात यहाँ पे मैंने की है कि किस तरीके के ब्रोकरेज है और कैलकुलेशंस किस तरीके से आता है। आई होप आपको वीडियो अच्छे से समझ में आ गया हो। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। धन्यवाद।